सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो दोस्तों, हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, मुझे रोज़ाना कमेंट मिलते हैं कि सर हमारे कान में काफ़ी ज़्यादा मैल इकट्ठे हो गई हैं, यानी कि खोट इकट्ठा हो गया है, उसे हम किस तरह से साफ़ करें, कौन से ड्रॉप का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, इन तरह के कमेंट हमें रोज़ाना मिल रहे थे। तो दोस्तों, इन तरह के कमेंट करने वालों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त ड्रॉप के बारे में इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे कि इस ड्रॉप को कहाँ से ख़रीद सकते हैं, किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है और इसकी प्राइस क्या है। दोस्तों, वो ड्रॉप है ATWAX EAR DROP, जो कि 10 एम एल के पैक में आता है, जिसकी कीमत की बात करें तो ये सिर्फ आपको साठ रुपये में ईजिली किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, इसके कंपोजिशन पर नज़र डालें तो स्क्रीन पे आपको क्लियर इसका कंपोजिशन दिख रहा होगा। ये एक तरह का ईयर ड्रॉप है जो कि ऑयल बेस में बनाया गया है। दोस्तों, पहले के वक्त लोग क्या करते थे, कान में खोट वगैरह बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाती थी तो वो किसी कड़ू का तेल या सरसों का तेल डालकर कान को गीला करते थे, जिसकी वजह से खोट जो है फूल जाती थी और उसके बाद ईज़िली निकाल लेते थे। लेकिन अभी के वक्त दोस्तों मार्केट में तरह तरह के ऐसे ड्रॉप उपलब्ध हो गए हैं जिसकी मदद से आप जमी हुई खोट यानी कि मैल को साफ कर सकते हैं, वो भी घर बैठे। दोस्तों, अक्सर खोट होने के बाद कान में किन तरह की समस्याएं देखी जाती हैं। दोस्तों, अगर आपके कान में खोट या मैल इकट्ठा हो जाती है तो आपका कान भारी भारी सा लगता है, आपको सनसनाहट की आवाज़ आती है कान में, या फिर कान में काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, कान से अच्छी तरह से सुनाई नहीं देता। तो दोस्तों, इन तरह की समस्याएं होती हैं जब आपके कान में खोट ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है। तो उन कंडीशन में आप चाहें तो अपने नज़दीकी जो ईएनटी डॉक्टर होते हैं, ईयर एक्सपर्ट जो डॉक्टर होते हैं, उनको दिखाएं, या फिर आपको ये लग रहा है कि आपके कान में खोट है और इन तरह की समस्याएं आपको देखने को मिल रही हैं तो आप इस ATWAX EAR DROP को ले सकते हैं। अगर ATWAX EAR DROP आपको नहीं मिलता है तो मार्केट में आप वैक्सिल ड्रॉप को भी ले सकते हैं, और भी बहुत से नाम से मार्केट में ये ड्रॉप उपलब्ध है। बस आपको इसका कंपोजिशन याद रखना है, यही कंपोजिशन रहना चाहिए, तभी ये कान के मैल को फुलाकर बाहर निकाल देता है। दोस्तों, इसे हम ड्रॉप को बच्चे, बड़े, सभी एज वर्ग के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं कान में मैल को साफ करने के लिए। मैल दोस्तों कान में किस तरह से इकट्ठा हो जाती है, अगर आप बहुत ज़्यादा बाहर रहते हैं या आसपास आपके जिस एरिया में रहते हैं वहाँ पे धूल धक्कड़ ज़्यादा उड़ता है तो उसके चलते कान में जो है मैल धीरे धीरे इकट्ठे होने लगते हैं। और लोग क्या करते हैं कि मैल को हफ्ता में एक बार साफ़ नहीं करते हैं और धीरे धीरे वो मैल कान में इकट्ठा होती जाती है और सूखने के बाद एक गोली टाइप बन जाता है कान में, जो कि थोड़ा सा चलने पे कान में वो गोली इधर उधर हिलता है, मैल की गोली, और वो काफ़ी दर्द भी करता है। तो दोस्तों, अगर आप किसी भी ड्रॉप का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो हफ्ते में एक बार ज़रूर अपनी कान की सफाई कर लें या किसी डॉक्टर से सफाई करवा लें। अगर आप इस तरह का नहीं करते हैं तो आपके कान में इकट्ठे मैल से आप परेशान हो जाएंगे। दोस्तों, कान में मैल जो होता है एक गीला मैल होता है, यानी कि गीला खोट होता है, और एक सूखा होता है। सूखा वाला जल्दी नहीं निकलता, गीला वाला इजीली निकल जाता है। तो अगर आपके कान में सूखा वाला खोट की समस्या है, यानी कि मैल की समस्या है, गोल आ, गोली बन गया है, पपड़ी जम गया है कान में, तो उन कंडीशन में आप इस ATWAX EAR DROP का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके कान में मैल को बेहतर तरीके से फुला देता है और काफ़ी इजीली तरीके से निकाल देता है। उसके लिए दोस्तों आप ATWAX EAR DROP को बस इस तरह से इस्तेमाल करें। इसे दोस्तों बस आपको दो दो बूंद दिन भर में करीब 10 से 12 बार इसे डालना होता है। 10 से 12 बार, यानी कि हर आधे घंटे पे दो बूंद डाल लें। अगर आपका कान का मैल काफ़ी पुराना है और जल्दी नहीं निकल रहा है, अगर जल्दी का है तो आप इस ड्रॉप को दिन भर में 4 से 5 बार डालें और दो दो बूंद डालना होता है और 2 से 3 दिन के अंदर ये मैल को बिल्कुल फुला देता है। और किसी चीज़ की मदद से आप अपने कान के मैल को निकाल सकते हैं या फिर खुद ब खुद वो मैल जब आप रात में सोते हैं तो खुद ब खुद कान से बाहर निकल आता है। इतना ज़बरदस्त ये ATWAX EAR DROP काम करता है। तो बस इसी तरह से इस्तेमाल करना है, या फिर अधिक समस्या हो तो आप अपने नज़दीकी ईयर के डॉक्टर को भी दिखा सकते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें तो दोस्तों इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, बिल्कुल सेफ और सुरक्षित ये ड्रॉप है जो कि कान के मैल को साफ करने के लिए सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो ये था दोस्तों ATWAX EAR DROP के बारे में सब कुछ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। आपके मन में कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।